नमस्कार दोस्तों, मैं मोहित तोमर आप सभी का PCM subject learning channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Class-11 NCERT के सब्जेक्ट Hindi के टॉपिक कबीरदास जी के जीवन परिचय, साहित्य परिचय तथा रचनाओं पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class-11 के Hindi के एग्जाम में आपको कबीरदास जी का जीवन परिचय, साहित्य परिचय तथा उनकी रचनाएं कैसे लिखनी है इसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे channel PCM subject learning को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए तथा उसके आगे की बेल आइकन घंटी भी प्रेस कर दीजिए, ताकि दोस्तों जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों, आपकी Hindi के एग्जाम में एक प्रश्न लिखा हुआ आएगा। क्या लिखा आएगा दोस्तों? प्रश्न लिखा हुआ आएगा। वह प्रश्न है, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कीर्तियों पर प्रकाश डालिए। और दोस्तों यह प्रश्न 5 नंबर का होगा। कितने नंबर का होगा दोस्तों? 5 नंबर का। और इसमें 3 कवियों के नाम लिखे होंगे। कितने कवियों के नाम लिखे होंगे? 3 कवियों के। उनमें से आपको एक कवि का जीवन परिचय, साहित्य परिचय तथा रचनाएं लिखनी है। तो दोस्तों इसी प्रश्न के आधार पर आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं कबीरदास जी का जीवन परिचय, साहित्य परिचय तथा रचनाएं। तो दोस्तों आपको हेडिंग डालनी है कबीरदास, और इस हेडिंग को डालने के बाद आपको पहले हेडिंग डालनी है जीवन परिचय। पहले दोस्तों हम कबीरदास जी के जीवन परिचय पर बात करेंगे। तो संत कबीर का जन्म सन 1398 ईस्वी में एक जुलाहा परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम नीरू एवं माता का नाम नीमा था। कुछ विद्वानों का यह भी मत है कि कबीर किसी विधवा ब्राह्मणी के पुत्र थे, जिसने लोक लाज के भय से जन्म देते ही इन्हें त्याग दिया था। नीरू एवं नीमा को ये कहीं पड़े हुए मिले और उन्होंने इनका पालन पोषण किया। कबीर के गुरु प्रसिद्ध संत स्वामी रामानंद थे। कबीर जी की पत्नी का नाम लोई था। इनकी 2 संतानें थीं। अधिकांश विद्वानों के अनुसार कबीरदास जी का स्वर्गवास सन 1518 ईस्वी में हो गया था।
तो दोस्तों ये था कबीरदास जी का जीवन परिचय। दोस्तों कबीरदास जी का जो जीवन है वो विवादों में है, क्योंकि बहुत से विद्वानों ने इनकी जन्म की तिथि ये बताई तो किसी विद्वानों ने कोई और सी तिथि बताई, किसी ने इनके माता का नाम कुछ और बताया, पिता का नाम कुछ और बताया। इस कारण से दोस्तों कबीरदास जी का जो जीवन है वो विवादों में है, क्योंकि विद्वानों में भी मतभेद है, इसी कारण से उनका जीवन भी विवादों में है। तो दोस्तों आपको कबीरदास जी के जीवन परिचय में यही बातें लिखनी है। अब दोस्तों बात करते हैं कबीरदास जी की साहित्य सेवाओं पर कि अपने जीवन में उन्होंने साहित्य में क्या योगदान दिया। दोस्तों आपको हेडिंग डालनी है साहित्यिक सेवाएं, और आपको इस हेडिंग में लिखना है कबीरदास जी पढ़े लिखे नहीं थे, उन्होंने स्वयं अपनी रचनाओं को नहीं लिखा, यह कार्य उनके शिष्यों ने किया। इसके पश्चात भी इनकी वाणियों के संग्रह के रूप में रचित कई ग्रंथों का उल्लेख मिलता है। इन ग्रंथों में कबीर की साखी, कबीर की वाणी, अमर मूल, अनुराग सागर, ज्ञान सागर आदि प्रमुख हैं। तो दोस्तों कबीरदास जी कभी पढ़े लिखे नहीं थे, जो भी उनकी रचनाएं थी वो सारी रचनाएं उनके शिष्यों ने लिखी थी। उन्होंने केवल वाणियों से अपनी बातें बताई थी और जो उनकी दोहे थे, जो उनकी वाणियों की बातें थी, वो सारे बातें उनके शिष्यों ने लिखी थी। और उनके शिष्यों ने बहुत सारे ग्रंथ लिखे, जैसे कबीर की साखी, कबीर की वाणी, अमर मूल, अनुराग सागर, ज्ञान सागर आदि बहुत सारी रचनाएं दोस्तों। तो ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि कबीरदास जी पढ़े लिखे नहीं थे, उन्होंने एक भी रचनाएं नहीं लिखी हैं, जितनी भी रचनाएं लिखी हैं उनके शिष्यों ने लिखी हैं। तो दोस्तों आपको साहित्य सेवाओं में ये बातें लिखनी है कबीरदास जी के में। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि साहित्य सेवाओं में आपको क्या बातें लिखनी है। अब दोस्तों बात करते हैं कबीरदास जी की कीर्तियों पर कि उन्होंने अपने जीवन में कौन-कौन सी कीर्तियों का उल्लेख किया है। तो दोस्तों हेडिंग डालनी है आपको कीर्तियाँ, मैंने हेडिंग डाल रखी है। तो दोस्तों आपको इसमें लिखना है कबीरदास जी की रचनाओं को दो भागों में बांटा गया है। पहला है दोस्तों बानी और दूसरा है बीजक। तो दोस्तों कबीरदास जी की रचनाओं कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। आपको पता चलेगी कौन कौन से भाग हैं। अब दोस्तों बीजक को तीन भागों में बांटा गया। अब दोस्तों बीजक को भी तीन भागों में बांटा गया, कौन कौन से में? पहला है साखी, दूसरा है शब्द और तीसरा है रमैनी। तो दोस्तों ये तीन रचनाएं हैं जो कि कबीरदास जी की हैं।
और उनकी रचनाओं को दो भागों में बांटा है, ये रे वो दो भाग। और बीजक को भी तीन भागों में बांटा था, साखी, शब्द और रमैनी। तो दोस्तों ये क्या है, कबीरदास जी की रचनाएं हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कबीरदास जी की रचनाओं में आपको क्या लिखना है। तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि कबीरदास जी के जीवन परिचय, साहित्य परिचय तथा रचनाएं एग्जाम में किस तरीके से लिखनी है आपको। यदि दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों आपको हमारी वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।